जैसे हर कहानी में एक विलेन होता है, वैसा सही एक विलेन इस कहानी में भी है। अगर आप वीरेंद्र प्रताप को इस कहानी का विलेन समझ रहे हैं तो जी आप बिल्कुल गलत है, क्योंकि हर फील्ड में कुछ कॉम्पिटिटर होते हैं, वैसा ही वीरेंद्र प्रताप और अर्जुन रॉय है जिसे हम विलेन नहीं कह सकते। खैर चलिए मैं आपको इस कहानी के विलेन से मिलवाता हूँ, जिसका नाम है जगीरा बिश्नोई, जिसका दबदबा आज भी बॉलीवुड पर चलता है। बॉलीवुड के बड़े बड़े स्टार्स के साथ इसका उठना बैठना होता है। जैसे हर गली मोहल्ले में एक ऐसा गैंग होता है जो हर दुकानों से हफ्ते वसूली जैसा काम करते हैं और उन्हें डराते धमकाते हैं, बिल्कुल वैसा ही काम जगीरा बिश्नोई करता है। पर पर किसी गली मोहल्ले के दुकानों पर नहीं, बड़े बड़े स्टॉर्स के साथ। जगीरा का कॉल जिस भी हीरो हीरोइन के पास आ जाता और वो पैसे देने से इनकार कर देता तो फिर उसके साथ क्या होता किसी को भी पता नहीं चलता, और पता भी चल जाए तो कोई कुछ नहीं कहता। यहाँ तक कि पुलिस भी कुछ एक्शन नहीं लेती। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आज तक किसी ने भी जगीरा को देखा नहीं था, बस उसके नाम से ही पूरा बॉलीवुड कांपता था। एक अंधेरे कमरे में चेयर पर एक आदमी बैठा हुआ होता है और उसके सामने एक दूसरा आदमी घुटनों के बल बैठा हुआ होता है और रोते हुए कहता है, देखो तुम जो भी कर रहे हो वो गलत है, शायद तुम मुझे नहीं जानते कि मैं कौन हूँ। तभी सामने बैठा जगीरा हंसते हुए बोलता है, हाँ हाँ देखो रे, सामने मौत है और इसे कोई डर ही नहीं है। तभी वो नीचे बैठा आदमी गुर्राते हुए बोलता है, अगर हिम्मत है तो हाथ खोल के दिखा। जगीरा उसे बड़े ही ध्यान से देखता है और अपना माथा खुजलाते हुए कहता है, अरे ओए खान चल इसके हाथ खोल जरा, मैं भी तो देखूं ये क्या करना चाहता है। आसपास कुछ लोग खड़े होते हैं जो कि देखने में थोड़े बहुत डरावने टाइप के होते हैं। लंबी दाढ़ी और हाथों में गन, चाकू और हॉकी स्टिक। जगीरा के कहने पर खान उसका हाथ खोल देता है। जैसे ही उसका हाथ खुलता है वो पीछे मुड़कर खान के हाथ से चाकू छीनकर जगीरा को मरने ही जाने वाला होता है कि तभी जगीरा अपने कमर से गन निकालता है और उसे शूट कर देता है। उसे गुस्से से देखते हुए जगीरा कहता है, ओ कितना पागल इंसान है रे तू, तेरे स्पीड से ज़्यादा मेरी बुलेट की स्पीड निकली। ये कहते हुए जगीरा हंसने लगता है। तभी वहां मौजूद एक आदमी बोलता है, पर भाई हम इंसानों की स्पीड से बुलेट की स्पीड ज़्यादा ही होती है, अब चाहे वो गन आपकी हो या मेरी। जगीरा उसके तरफ गुस्से से देखते हुए कहता है, अच्छा चल तू मुझे गोली मार और मैं तुझे, मैं भी तो देखूं इस जगीरा बिश्नोई के गन से ज़्यादा आखिर किसकी गन तेज है।
ये सुनते ही वहाँ बाकी के खड़े लोग भी एकदम से चौंक जाते हैं। वो आदमी घबराहट भरी आवाज में कहता है, भाई माँ, मैं आप पर गन कैसे चला सकता हूँ? तभी जगीरा पास में ही खड़े एक आदमी को गोली मारते हुए कहता है, ऐसे जैसे मैंने अभी अभी इसको मारा। जगीरा जैसे ही ये बात बोलता है, वो आदमी जगीरा पर गन तान देता है। जब तक गन लोड करता उससे पहले जगीरा उसे ही शूट कर देता है। ये देखकर वहां मौजूद सब लोग डर जाते हैं। तभी जगीरा अपना माथा खुजलाते हुए कहता है, पता है मैं इसे नहीं मारता, पर इसने मुझ पर गन तान कर बहुत बड़ी गलती कर दी। और कोई है ऐसा यहाँ जिसे जगीरा यानी मेरे गन के स्पीड पर शक है? जगीरा का गुस्से से भरा डरावना आवाज सुनकर सब अपने अपने नज़रों को नीचे कर लेते हैं। ये देखकर हंसने लगता है और वापस से अपने चेयर पर बैठ जाता है। रेस्टोरेंट। अभय और त्रिशा दोनों एक रेस्टोरेंट में एक ही टेबल पर बैठे हुए थे। अभय के चेहरे पर स्माइल थी, वहीं त्रिशा के चेहरे पर एक घबराहट सी थी। त्रिशा का हाथ टेबल पर ही था, वो अपने उंगलियों को आपस में रगड़े जा रही थी। तभी अभय अपना हाथ अचानक से त्रिशा के हाथ पर रख देता है। अभय जैसे ही हाथ त्रिशा के हाथ पर रखता है, त्रिशा की धड़कनें बढ़ जाती है। क्या हुआ, तुम कुछ परेशान दिख रही हो, are you okay? Trisha थोड़ा हिचकिचा कर कर जवाब देती है, हाँ मैं ठीक हूँ। इतना कहकर त्रिशा अपना हाथ टेबल पर से पीछे कर लेती है। तभी वहाँ वेटर आता है, hello sir, hello madam, what would you like to have? Trisha Abhay के तरफ देखने लगती है। तभी अभय त्रिशा से कहता है, त्रिशा आज तुम ऑर्डर करो, आज डिनर तुम्हारी पसंद का करूंगा। त्रिशा अभय से थोड़ी शाय होते हुए कहती है, पर मैं कैसे? मतलब क्या पता जो मुझे पसंद हो वो तुम्हें न पसंद हो। अभय हंसते हुए कहता है, हाँ इसीलिए तो बोल रहा हूँ, देखता हूँ हमारी पसंद कितने हद तक एक जैसे है। अब ऑर्डर दो। त्रिशा टेबल पर पड़े मेनू कार्ड उठाकर ऑर्डर करती है। वेटर ऑर्डर लेकर वहां से चला जाता है। अभय स्माइल करते हुए बस त्रिशा के तरफ ही देखे जा रहा होता है। त्रिशा अभय को ऐसे देखते हुए देखकर अभय के सामने हाथ हिलाते हुए कहती है, अभय ऐसे स्माइल क्यों कर रहे हो, मेरे फेस पर कुछ हुआ है क्या? अभय झट से कहता है, हाँ लगा तो है। त्रिशा झट से अपना फेस अपने हैंकी से साफ करने लगती है और अभय से वापस से पूछती है, अब कैसी लग रही हूँ, ठीक हो गया ना? अभय उदास मन से कहता है, ओह क्या तुम भी यार, अब तो पूरे चेहरे पर फैल गया। अभय के इतना बोलते ही त्रिशा झट से अपना फोन टेबल पर से उठते हुए अपना फेस देखती है, पर उसके फेस पर कुछ भी नहीं लगा हुआ होता है। त्रिशा अभय से पूछती है, क्या अभय मेरे चेहरे पर तो कुछ भी नहीं लगा है?
तभी अभय कहता है, हाँ वो तो क्यूटनेस है ना, इसीलिए तुम्हें नहीं दिख रहा है, सिर्फ मुझे दिख रहा है। त्रिशा थोड़ी देर तक सोचती है और फिर चौंक कर मुस्कुराते हुए कहती है, ओ अभय सच में तुम बहुत फनी हो। हाँ सब यही कहते हैं। दोनों ऐसे ही बातें करते करते हंसने रहे होते हैं।